नमस्कार पुंदिर्खंडे एक्स्प्रिस निवीज में आपका स्वागत है वो मैं हूँ आपके साथ मनोचते बारी तो आईए शुरुआत करते हैं दिन भर की कुछ खास ख़बरों के साथ जरुआ खेडा पुलिस चौकी अंतरगत राम मंदिर के पास एक ओमनी कार टायर फूटने की बजह से आनियंत्रे थोकर पलट गए जिसमें दो महिलाएं चोटिल हो गई बाकी अन्य लोगों को हल्की फुल्की चोटे आई हैं मिली जानकारी के नुसार खिमलासा थाने के करमपुर गाउनेवासी एक परिवार नवमी पर्व की पूजा के लिए जैसी नगर थाना चित्र के अगरिया गाउं गया हुआ था पूजा करके लोटती वक्त जरुआ खेडा के राम मंदिर के पास अचानक से ओमनी कार का टायर फूट गया और ओमनी कार आनियंत्रित होकर सड़क किनारे जाकर कुलट गए हादसे में ओमनी कार उपर से चप्ती हो गई जिसे देखकर ऐसा लग रहा था कि कई लोगों को चोटे आई होंगी लेकिन गनीमत रहे सिर्फ दो महिला क्रांती उम्र 50 साल और लीला उम्र 65 साल को हाथ में चोटे आई है वही कार में सवार अन्नी लोग जिसमें बच्चे भी शामिल थी उनको हलकी फुलकी चोटे आई है वही सड़क से बीना से 108 एंबुलेंस गुजर रही थी जिसने हाद से देख घैलों को एंबुलेंस के द्वारा जरूआ खेडा प्रात्मिक स्वास्त केंद्र पहुंचाया जहां प्रात्मिक उप्चार के बाद घैल महिलाओं को जिला स्पताल र्याफर किया गया है जरूआ खेडा से जितींद्र यादों की रिपोर्ट फिला हल के लिए इत्मा ही बुंदिर्खंड की ताजा तरीन तमाम खबरन देखने के लिए बने रहे है बुंदिर्खंड एक्सप्रेशनियूज के साथ